Book atomic habit से हम हमारे हैबिट्स चेंज कर सकते हैं। देखते हैं इससे हम बच्चों में हैबिट्स कैसे बना सकते हैं या चेंज कर सकते हैं। Atomic habit का first principle is make it obvious. So हम जो भी नई हैबिट बनाना चाहते हैं उन्हें हमें बच्चों के उस एनवायरनमेंट में लाना है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर हम उनमें रीडिंग की हैबिट कल्टिवेट करना चाहते हैं तो वो जिस जगह खेलते हैं या उस एरिया में या उनके रूम में एक रीडिंग कॉर्नर बना दीजिए, उसको बहुत ही कोजी बनाइए और हर वीक उनके हिसाब से, उनके एज के हिसाब से, उनके इंटरेस्ट के हिसाब से उधर नए नए बुक्स रखिए। Two to three books are also enough. Exactly the same way अगर कोई हैबिट आप चेंज करना चाहते हो या कम करना चाहते हो तो उसको कम कर दीजिए। सो फॉर एग्जाम्पल फोन, तो ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन है वो दूसरे रूम में रख दीजिए। एग्जाम्पल जंक फूड है तो जैसे अगर आप चाहते हो कि वो मैगी कम खाए तो मैगी को घर में लाना थोड़ा सा कम कर दीजिए। सो ऑटोमेटिकली जब उनको उनके सामने नहीं दिखेगा तो वो उनको कम मांगेंगे। ऐसे ही Atomic Habit के और तीन प्रिंसिपल्स है जो हम आगे के तीन वीडियोज में देखेंगे। So please stay tuned for the next video. Thank you so much. बच्चों में हैबिट्स चेंज करना और नए हैबिट्स बनाना बहुत ही सिंपल है। हमें सिर्फ Atomic Habit के ये चार प्रिंसिपल्स फॉलो करने हैं। हमने पहले वीडियो में फर्स्ट प्रिंसिपल के बारे में बात किया था। Today we'll talk about the second principle of this habit loop. So the second principle is make it attractive. As humans हम ये तीन जन को सबसे ज्यादा फॉलो करते हैं, जो सबसे पास में रहते हैं, जो सबसे मेजॉरिटी में रहते हैं और जो सबसे पावरफुल रहते हैं। और बच्चों के लिए पेरेंट्स सबसे पास में रहते हैं और सबसे पावरफुल रहते हैं। Powerful in a way that we are the only authority in their life right now. इसलिए बच्चे सबसे ज्यादा पेरेंट्स को फॉलो करते हैं। सो, अगर आप एज पेरेंट्स कोई नई हैबिट उनमें फॉर्म करना चाहते हो तो बहुत ही सिंपल है, आपको वो habit automatically as an example live in करनी है। So if you want your kids to have a certain sort of a discipline, you have to live that standard of life. पर ये कब तक वैलिड है? जब तक बच्चे छोटे हैं। प्रॉब्लम तब आती है जब बच्चे थोड़े बड़े हो जाते हैं। जैसे बच्चे बड़े हो जाते हैं वो पेरेंट्स से कम इन्फ्लुएंस होते हैं, पर उनके जो फ्रेंड्स और उनका जो सराउंडिंग है उससे ज्यादा वो इन्फ्लुएंस होना चालू हो जाते हैं। तो ऐसे में हम क्या कर सकते हैं एज पेरेंट्स? हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि हमारा बच्चा किसके साथ रह रहा है, कौन सी स्कूल जा रहा है या कौन से एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में रहता है। तो ऑटोमेटिकली हम वो कौन से एनवायरनमेंट में रहेगा वो डिसाइड कर सकते हैं और इनडायरेक्टली हम उनके एनवायरनमेंट को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। दूसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो बच्चों को अट्रैक्ट करती है वो है फ्रीडम। द मोमेंट बच्चों को खुद की चॉइस करने का मौका मिलता है उनको बहुत ही पसंद आता है। So if you want to form a new habit in kids, हमें उसे इस तरह से प्रेजेंट करना है कि बच्चों को लग रहा है कि डिसीजन उनका है। फॉर एग्जाम्पल अगर बच्चे रात को कपड़े नहीं बदल रहे या they do not want to change clothes, so you can give them an option that अच्छा ठीक है, let's choose between these two night suits, whatever you like आप वो पहन सकते हो। या हम उन्हें ऐसे कह सकते हैं कि अगर हमने फाइव मिनट्स में नाइट सूट चेंज नहीं किया तो हमारा रीडिंग टाइम कम हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, सिंस डिसीजन वो ले रहे हैं उन्हें ऐसा नहीं लगेगा कि हम उन पे बॉस अराउंड कर रहे हैं और या हम उन पे कोई भी हमारा डिसीजन फोर्स कर रहे हैं। पर at the same time you have to be mentally convinced that your authority is not threatened, because जैसे ही आपके वॉइस से या आपकी बॉडी लैंग्वेज से बच्चे को ऐसे समझ जाता है ना कि आपको डाउट है कि the kid is not going to listen to you, बच्चे उसका टोटल एडवांटेज लेते हैं। Hope this is helpful. Please stay tuned for the third principle in the next video. Thank you.
The third principle of the Atomic Habit loop is make it easy. ये थर्ड पार्ट है out of the four video series of the Atomic Habit loop of how we can change habits in kids and make new habits in them. The third principle क्या कहता है कि हमें हैबिट को इतना ईजी बनाना और इतना एफर्टलेस बनाना है कि उसको करने में हमें ज़्यादा सोचना ना पड़े, या कोई बड़ी हैबिट हो तो हमें उस हैबिट को छोटे-छोटे स्टेप्स में डिवाइड करना है। सो फॉर एग्जाम्पल, अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे पार्क से आने के बाद होमवर्क करें, so what we can start is we can tell them that the moment you come from the park you have to remove your homework books on the table. Then slowly, once this is into their routine of just coming from the park and removing the books and keeping them on the table, then हम इनको इंट्रोड्यूस करेंगे कि टेबल पे रखने के बाद उसको 5 मिनट्स तक होमवर्क करना है। दे ऐसे करते करते हम 5 का 10 मिनट्स करेंगे एंड then 10 का 15 मिनट्स करेंगे। ये जो स्मॉल स्मॉल स्टेप्स को हम एक के ऊपर एक स्टैक करते हैं, that phenomena is called habit stacking. So basically हमें जो भी नई हैबिट करनी है उसको इतने कम एफर्ट लगने चाहिए कि हमें उन्हें करने में ज़्यादा सोचना ना पड़े, कि ज़्यादा रेजिस्टेंस ना। This is the third principle. Check out the first two videos for the first two principles of the Atomic Habit loop. Stay tuned for the fourth और the final principle of the Atomic Habit. Thank you.
So the fourth principle of Atomic Habit loop is make it satisfying. जो पहले के तीन प्रिंसिपल्स है उससे हम हैबिट फॉर्म करते हैं, पर ये जो फोर्थ प्रिंसिपल है उसके वजह से हम उस हैबिट को रिपीट करते हैं, और कोई भी एक्शन को जब तक हम बार-बार रिपीट नहीं करते उसको हम हैबिट नहीं कह सकते। What is making it satisfying? So basically as adults, if we have to form a new habit and if we have to pat ourselves, what we can do is हम कोई ट्रीट दे सकते हैं खुद को, या कोई एक कपकेक खा के खा सकते हैं, या कोई एक आइसक्रीम ट्रीट दे सकते हैं। बट बच्चों के लिए what we can do, so as parents, बच्चों के लिए सबसे simple making it satisfying is praising them. They are really eager or really thirsty for praises from their own parents and elders and people around them. What we can also do is start a piggy bank system. So basically उसमें ऐसे coins लाने हैं. Usually आपको जो हाउसी वाले coins बहुत ही जनरल स्टोर्स में किधर भी मिल जाएंगे, तो उनको लेकर आइए। कोई भी एक सादे चॉकलेट बॉक्स को पिगी बैंक बना दीजिए और every time a kid does a habit और an action that we really want them to और we want to encourage them to, तभी हम उस पिगी बैंक में एक कॉइन डालेंगे। So at the end it's this is like a reward system. जैसे अगर उन्होंने कुछ अच्छा किया है तो हम एक कॉइन उसमें डालेंगे। और इसका सबसे इंपॉर्टेंट रूल ये है कि अगर उन्होंने ऐसा कुछ हैबिट किया या ऐसा कोई एक्शन किया जो हम नहीं चाहते कि वो करे, तो उसके लिए हम उसमें से कॉइन्स निकालेंगे नहीं। यस, हम डालेंगे नहीं पर निकालेंगे नहीं। So basically we are not going to have anything negative, we are just going to have positive reinforcements of the good that they do. And then ये पॉइंट्स जब कलेक्ट होंगे तभी we can probably tell them that against the 10 points you will get a chocolate और something like this. So basically they have earned that chocolate. So this is it. These are the 4 principles of Atomic Habit from the book Atomic Habit by James Clear. Hope this was helpful. Thank you.